Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का lecture बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा छोटे बच्चों के लिए, क्योंकि आज हम Interesting Patterns पढ़ने वाले हैं। और सिर्फ यही नहीं, और भी कई पैटर्न इस video में आज करेंगे और बच्चे भी, स्टूडेंट्स बिल्कुल एंजॉय करेंगे। तो चलिए ध्यान से देखते हैं। यहाँ पर हमारे पास देखिए कुछ रोज हैं जिनमें कुछ कैलकुलेशंस की हैं और हमें ये फिलअप्स ऑब्वियसली फिल करने हैं। जैसे कि one square plus two square plus two square equal to three square, two square plus three square plus six square equal to seven square. तो बताइए यहाँ पर क्या होगा? कैलकुलेशन नहीं करनी, कैलकुलेशन नहीं करनी, पैटर्न को स्टडी करना है, पैटर्न को स्टडी करना है और इसको फिल करना है। देखते हैं क्या पैटर्न यहां पर बन रहा है। गौर से देखिए, वन टू फिर टू, टू थ्री और सिक्स। क्या मतलब हुआ? चलिए दोबारा समझते हैं। One multiply two two, two multiply three six. ये देखिए, ये यानी कि ये थर्ड टर्म जो है पहले दो की प्रोडक्ट आ रही है, तो यही फिल करते हैं। थ्री टाइम फोर इज ट्वेल्व, लेकिन ऊपर स्क्वायर जरूर लगाना है। फोर टाइम फाइव इज ट्वेंटी, उसका भी square. Five time six is thirty, उसका स्क्वायर। अब नीचे क्या करेंगे? फिर हमने ऊपर देखा वन के नेक्स्ट नंबर टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फाइव के बाद सिक्स, तो सिक्स के बाद क्या आना चाहिए? सेवन। तो यहां पर सेवन और सिक्स टाइम सेवन इज forty two, तो ये फोर्टी टू का स्क्वायर आएगा। तो ये फिलअप्स हो गए हैं। तो राइट साइड में देखते हैं यहां पर क्या आएगा। बहुत ईजी है, टू की नेक्स्ट वैल्यू थ्री, सिक्स की नेक्स्ट वैल्यू सेवन, तो ट्वेल्व की नेक्स्ट वैल्यू थर्टीन। कैलकुलेशन करके देख सकते हैं, हंड्रेड परसेंट सही होगी। ट्वेंटी की नेक्स्ट वैल्यू ट्वेंटी वन, थर्टी की नेक्स्ट वैल्यू थर्टी वन, फोर्टी टू की नेक्स्ट वैल्यू फोर्टी थ्री। तो ये हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग पैटर्न है बच्चों के लिए। और चलते हैं आगे, नेक्स्ट पैटर्न करते हैं। ध्यान से देखिए इस पैटर्न में क्या है, ऐसा क्या स्पेशल है। आपको लास्ट वाले दो पैटर्न खुद फिल करने हैं। eleven square is one twenty one, one hundred one square is one zero two zero one. अब यहां पर अभी से पैटर्न देखो साफ साफ नजर आ रहा है। One double zero one square means one double zero two double zero one. That means जितनी जीरोज यहां पर हैं उतनी ही बीच में लगानी है, बाकी तो वन ट्वेंटी वन ही रहेगा। तो दैट मीन्स इसका आंसर क्या होगा? One triple zero two, then again triple zero one. यहां पर चार बार जीरो आ रहा है तो वन टू थ्री फोर, फिर two, one two three four, then one. तो ये पैटर्न देखो, स्क्वायर वैसे तो निकालना इसमें कितना मुश्किल लगेगा, बट ये पैटर्न जो है बच्चों का इंटरेस्ट क्रिएट करता है सब्जेक्ट में, इसलिए कभी-कभी फन एक्टिविटीज के फॉर्म में ऐसे पैटर्न्स क्लास में करवाने चाहिए। एक और पैटर्न करते हैं।
ध्यान से देखिए, अब ये पैटर्न आपके सामने है और लास्ट में आपको फिल करना है। तो इस पैटर्न को स्टडी करते हैं। सेवन स्क्वायर इज फोर्टी नाइन, ये तो पता है सबको। सिक्सटी सेवन का स्क्वायर डबल फोर एट नाइन, six sixty seven का square triple four double eight nine. यहीं से पैटर्न पढ़ना शुरू कर दीजिए। कैसे? एक बार सिक्स है तो फोर कितनी बार आ रहा है? ट्वाइस, टू टाइम्स, दो बार आ रहा है। दो बार सिक्स है तो फोर तीन बार आएगा। तीन बार सिक्स है तो फोर कितनी बार आ रहा है? चार बार। मेरे पास अब चार बार सिक्स है तो फोर तो लिखूं पहले, पांच बार लिख देता हूं, one two three four five. अब आगे की कैलकुलेशन देखते हैं। फोर दो बार था तो एट एक बार, फोर तीन बार था तो एट दो बार, फोर चार बार है तो एट तीन बार, एक कम होता है तो यहां पर एट कितनी बार आएगा? Four times. लास्ट में तो नाइन ही आएगा, तो इसका आंसर ये होगा। तो आज हमने तीन पैटर्न किए। ये पैटर्न बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इस तरह के और भी बहुत पैटर्न हैं। अब कुछ लोग पूछेंगे कि क्या फ़ायदा है इसका। देखो, एक बात मैं क्लियर कर दूं, ऑब्वियस सी बात है कैलकुलेशंस करने के ये काम नहीं आएगा। मेंटल एक्सरसाइज है, माइंड एक्टिविटी है, बच्चों का माइंड डेवलप होगा, फन एक्टिविटी है। फन करेंगे इस तरह के पैटर्न्स बना बना के बच्चों को देने से वो मैथ की क्लास में थोड़ा शौक से बैठ जाएंगे। अदरवाइज यूजली क्या होता है, फिर बच्चे कहते हैं, पेरेंट्स कहते हैं कि बच्चे क्लास ही नहीं अटेंड करते या ढंग से मैथ्स में इंटरेस्ट नहीं बना रहे। तो ये चीज़ें फिलर्स के रूप में ज़रूरी हैं। तो आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.